पहले ही इस बात को थोड़ा बहुत डिसकस कर लिया था के फिजिकल कॉंटिटीज हैं क्या बिजिकली फिजिकल कॉंटिटीज वो ही कॉंटिटीज हैं जो के मेडियरेबल हैं अब वो quantities जो measurable हैं खाली उनको इस तरह नहीं का जा सकता कि उनका हम magnitude ले लें ठीक है जैसे एक बंदे ने काम किया है कोई या height ले लें ठीक है height हमने का कि वो है 104 अब अगर खाली 104 इसका magnitude बता दिया जाए तो वो enough नहीं होगा किसी भी quantity की measurement को explain करने के लिए इस 104 के साथ जब तक कोई unit नहीं लगेगा तब तक कुछ भी represent नहीं किया जा सकेगा कि ये physical quantities को किस तरह रिप्रेजेंट किया जा रहा है ठीक है अब 104 कुछ भी explain नहीं कर रहा जब तक हम इसके साथ बताएंगे नहीं कि हमने height जो है उसको centimeter में लिया है या meters में लिया है या feet म में लिया है इंचिस में लिया है जिस चिस में बर्जी लें ठीक है तो physical quantities basically है क्या वो quantities जिनको मैयर तो किया जा सकते है और उसके लिए हमें किन दो चीजों के requirement है एक तो हमें quantity चाहिए ठीक है कोई एक quantity एक numerical figure या कोई भी digit और प्लस उसके units ठीक है अगर एक grocery shop पे जाएं औ अब sugar चाहिए कितनी चाहिए अगर हम सिरफ यह भी कह दें कि हमें five चाहिए sugar तो five क्या package चाहिए sugar के या हमें five kilogram sugar चाहिए तो इसलिए दोनों चीजों का होना लास्मी है एक quantity का और एक units का इन दोनों की भी हाफ पे ही हमारे पास physical quantities को describe किया जा सकते है अब physical quantities हमारे पास दो की होती है physical quantities में आ जाती है एक base quantities इनको categorize कर दिया गया है physical quantities को ही एक होती है base quantity एक होती है derived quantity ठीक है अब as from the name of that topic is base base क्या होता है base किसी भी चीज़ की base हो सकती है like अगर आप हमारी study में ही देख लें तो 9-10 को का जाता है कि वो हमारी base line है उसके बाद जो भी topics आते हैं foster second year में या BS में MS में वो relate कर रहे होते हैं उससे 9-10 के इस label से तो हमारे पास जो base quantities है वो भी इसी तरह से हैं जो के के वो खुदी exist कर रहे हैं और derived quantities वो quantities हैं जिनको derive किया जाता है from the base quantity derived from base quantities तो इसके examples लेते हैं कि base quantities क्या होती है और कितनी होती है base quantities को define कर दिया गया है कि यह 7 है ठीक है इन 7 से जादा फर्दर कोई base quantity नहीं है इन 7 को मिलाके ही फर्दर जितनी भी quantities निकाली गई हैं वो derived quantities के लाती हैं अब वो 7 quantities कौन सी है like length ठीक है अगर हमें book है book दे दी गई है या यह एक duster है ठीक है duster के length हमें find out करनी है तो हम क्या करेंगे एक meter order रखेंगे ठीक है जो के यूँ करके scale बना होगा उस पर scaling गूई होगी के 0 से start हो रहा है यह 1 है 2 3 4 5 6 तो हम इसको इस तरह मायर कर सकते हैं इसके length को मायर किया जा सकते है और इसके length का unit आजएगा meter ठीक है जो के किसे और चीज़ से derive नहीं हुआ वह वो खुदी एक exist कर रहे है तो पहली quantity थी length the next quantity is mass आप mass को मायर कर सकते हैं like अगर आप जो liver balance है जिस तरह liver balance होते है तराजू की तरह ठीक है तो उसमें इस तरह दो पैंस बने होते हैं ठीक है और पैंस के थ्रू आपने एक standard जो है अपना मैस्ट लिया होते है 1 kg का हो 2 kg का हो whatever तो उसके respect से हम दूसरे का mass calculate कर सकते हैं मतलब यह 1 kg मैस्ट जो है यह standard है ठीक है यह base है इस base की बिना पर जो है हम दूसरी quantities को describe कर सकेंगे के उनका weight कितना है उनकी length क्या है उनका temperature क्या है तो base quantity is first length, mass, time ठीक है अगर हमने time को भी calculate करना है हमारे पर straw watch है ठीक है अगर आप कोई भी काम कर रहे हैं तो उसके लिए क्या होगा कि straw watch को जो है press किया जाएगा on किया जाएगा और हम उसको time को measure कर लेंगे अब time का जो unit है वो seconds है अब उस second को define करने के लिए हमें कोई और value नहीं चाहिए तो इसलिए यह base quantity है length, mass, time, temperature temperature is also the base quantity ठीक है यह किसी और से derived नहीं की गई temperature है then amount of substance amount of substance ठीक है देन आ जाती है हमारे पास electric current एलेक्ट्रिक करन्ट के बाद आ जाता है intensity of light intensity of light अब अगर हम move करें toward the derived quantities यह हमारे पास seven base quantities हैं अब इनकी respect से drive quantities को हमने derive करना है कि वो किस तरह derive की जा सकती है और उनका further क्या use हो सकते है अब हम derive करना चाहते है quantity को हम सबसे बहुते quantity ले लेते हैं speed ठीक है अगर किसी भी object की speed को calculate करना है तो हमें दो चीज़े require है ठीक है इसका formula होता है distance over time ठीक है तो distance क्या है distance is basically about the length ठीक है जो length उसने cover की थी कोई भी car है या body है तो वो उसकी length ही है और time क्या है is also the base quantity तो इन दोनों के combination से उनको जो है base quantities को multiply करके या base quantity को divide करके जो हमारे पास quantity आती है that is called the derived quantity इसी तरह speed के बाद हम देख लेते हैं force को force जो है force भी एक derived quantity है क्यूंके इसमें जो है mass जो है वो हमें require होता है इसी तरह हमारे पास हमें उसका time चाहिए होता है कि उस पे अगर एक mass पे कितनी force लग रही है तो वो भी एक derived quantity है क्यूंके mass और time दोनों base quantities है तो base quantity के combination से उनकी multiplication से उनकी deviant से हमारे पास सारे derived units आती है अब जो derived quantities है और base quantities है उनके unit भी आगे इसी तरह से explain किया जाते है कि base quantities के unit जो है वो base units होते है ठीक है और उन base unit के combination पे हमारे पास derived units बनते है तो यह था आज का topic physical quantities जिसमें हमने दो तीन बातों को ही explain किया है the first one is कि physical quantity को explain करने के लिए दो चीज़ है ठीक है the one is quantity and the number two is the units ठीक है अब अगर हमारे पास कोई quantity आ रही है उसका unit must है यह हमने पढ़ा कि base quantities जो हैं उनकी जो है तादाद जो है वो 7 है वो 7 कौन-कौन से हैं length, mass, time, temperature, amount of substance, electric, current and intensity of light ठीक है यह basic base units हैं जिन से हम further derived quantities को explain करते हैं and then derived quantities हैं जिसमें हमारे पास बहुत सारी quantities क्यूंकि base ही सिरफ 7 पे है तो जो आगे जितने भी explain किये जाएंगे वो derived quantities के through किये जाएंगे तो derived quantities वो derived ही based quantities से हुई होती है तो that was the end of the topic